हरसी काल दोस्तों मैं हां त्वाड़ा नुट्रीशनिस्ट कमल दीप सिंग ओजला इरुड़ाइड नुट्रीशन तों लेके आया है त्वाड़ेली नेक्स्ट वीडियो जेडी है इस नमी प्लेइलिस्ट जोके अपा सिर्फ ते सिर्फ इस प्लेइलिस्ट विच गल करांगे पेट दिया प्रॉबलम पेट दे विच होण वाले अलसर दे बारे या खाने वाली पाइप दे विच होण वाले अलसर बारे या जिस साड़िया अंतडिया दे विच अलसर हो जन्देने जखम हो जन्देने ता उना बारे ये वकरी प्लेइलिस्ट जेडी है ये मेरे यूट इना बिमारियां नू अपा लडी सारे सावना डिसकस करांगे भी पहला पेट दे अंतडी दे अलसर एस तो बाद अपा गल करांगे जेड़ा साथे खाने भाली पाइप फूड पाइप दे पेच जेड़ा अलसर हो जन्दा इसोफेगस ओधी उदे नाल ही एक जुडी होए ब रेक्टल अलसर दी रेक्टल अलसर जेडा कि वड़ी आंत दे जेड़े अलसर ने वड़ी आंत दे जखामा उना बारे रेक्टल अलसर दे नाल जूडियां होई हैं कूछ बिमारियां जिनंने नहीं IBS, IBD के दर ने, Irritable Bowel Syndrome, Irritable Bowel Disease, या फिर Ulcerative Colitis, यह सारियां बिमारियां क्योंकि मिल दियां जुल दियां ने, इस करके इना नो आपा इस प्लेलिस्ट दे तीसरे हाफ, तीसरे हिस्से दे विच जड़ाया, इना नो डिस्कस करांगे, वीडियोस बनोन दा टांग, इस वार प्लेलिस्ट दे विच ए होएगा, कि आपा बिमारी दे कारण, बिमारी दे जो मेन रूट कॉज ने, पैथा फिजियोलोजी है, उदे बारे पहलां डिस्कस करांगे, देखांगे भी यह बिमारी कितना शुरू होई थे, कितना वदी थे यह दे की-की लच्छन साथे जीवन दे विच आ सकते हैं, इस तो बाद द्वाइयां दे नाल यह सर्जरी नाल कितना है, इसे बिमारी दा ट्रीटमेंट कीता जांदा, सर्जरी दे द्वाइयां उपर आपा बहुता जोर नहीं दे ना, क्योंकि वो साथे टॉपिक दे नाल डाइट एक्स्प्लेइन करांगे भी किस बमारी चे किस तरह दी डाइट जेड़ी है, वो सानू लेनी चाहिए दी है, सो अगर तुसी इस चैनल दे पहली बार आये हैं, ते यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना ना पुले हो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबना ना अगर पहली बार वीडियो देख रहे हैं ता मिननों फेस्बुक इंस्टाग्राम दे उपर फॉलो करना भी ना पुले हो, इरू डाइट नुट्रिशन हमेशा तो अडे वास्ते सेथ पक्षी जानकारी वालियां वीडियो दे लेके होंदे, ते हमेशा निर्पक ते सब तो के तुसी द्वाईया रहत एक तांदरवस्त जीवन जीओ, ते अगर साथी कोई प्रॉबलम काट द्वाईय ते ज्यादा प्रेज डाइट दे नाल ठीक हो सागती है ता अपा नेचरली साथे स्रीनू ठीक करन दे विच बलीव करिए, नेचरली साथे स्रीनू ठीक करिए, द्वाईया दे साइड एफेक्ट्स तो बचिए, ते इस चैनल दे उपर अगर तुसी पहला तो जुड़े है, तो इस चैनल दा फॉर्मेट भी थोड़ा गया होण आपा चेंज करना है, होण तो जीडिया वीडियो तो आनू इस प्लेलिस्ट भी दिखनगी है, ओधे नाल आपने वीडियो आज दी स्टार्ट कर दे है, पूरी वीडियो देखर लेए, चैनल दे आनू जुड़े है तो बैक दोस्तों चलो आउ शुरू करिए अपनी वीडियो मैं तो आनू प्रेजेंटेशन वाली स्क्रीन ते लेजन आया, जिरे विच्छ इस टाइम तॉसे टॉपिक देख रहे है, गेस्ट्रिक अलसर ते डूदिनल अलसर जिन्हों अपां कंबाइन जुदों केनने यहा होंदा है, गेस्ट्रिक अंड डूदिनल यानिके पेट यहां डूदिनल होंदा है, जड़ी साड़ी चोटी आंतरी दा शुरुवाती हिस्सा, सो ए प्रेजेंटेशन जड़ी है, ओ मेरे द्वारा यानिके डाइटीशन कमल दीप सिंह ओजला, इरुडाइट नूट्रीशन वलो तो अडिनल सांजी किती जा रही है, सो आउ शुरू करिए, सब तो पहला आपां गल करांगे गेस्ट्राइटिस बारे भी गेस्ट्राइटिस की होंदा, गेस्ट्राइटिस जेड़ा है उसाड़ी जो पेट दे अंदरूनी जेड़ी एक लाइनिंग हा, अंदूनी पर जिदा कई वार जिदो जुकाम गएरा लगदा है, साड़ा रेशा गली चो या नक्च निकल दा, उन्हों भी ऐसी म्यूकस ही कहतना है, यह म्यूकस दी जेड़ी लाइनिंग है न, यह ठिक लाइनिंग होंदी है, यह साड़े पेट दे अंदूनी पासे नों कबर करके रख क्यों कोट करके रख दी है, क्योंकि जब वासी खाना खानते हैं साड़े पेट से बहुत ही स्ट्रॉंग एसिड बड़ा जिड़ा तजाब है वह बहुत स्ट्रॉंग रिलीज होंता है ताकि साड़ा खाना गल सके, साड़े गाट खाने चे प्रोटीन ने, फैट ने, लेकिन अगर एसे म्यूकस दी लाइनिंग दे वेच कोई दिक्कत ऑनी शुरू हो जाए विच त्रेड़ा आजान या इहीं विच सोजिश वर गे लच्छन शोग करन लग जाए ता इनों असी गेस्ट्राइटिस के दने हैं आप फार्क जड़ा या इदे विच दुसी इते द जाए ते थोड़ा अंदर थोड़ी ओधी लुक चेंज हो जाएंदी क्योंकि इरिटेट हो लग पई है साड़ी जड़ी गेस्ट्रिक लाइनिंग हो ते अंदर जखम बनन लग पई है तो गेस्ट्राइटिस जड़ा है उदा एक कारने भी हो सकता है कि साड़ी ही स्रीर दे पर वो किते एदे उपरी गलती ना अटेक कर दंदे या जिदे करके वी इस होजिश जड़ी है वो पेट दे विच आ सकती है यह जड़ी म्यूकस दी लाइनिंग हो इरिटेट हो सकती है दूसरा बड़ा कारण जड़ा गेस्ट्राइटिस दा है वो हैगा एक बैक्टीरिया है एक जवानों एदा नाम है हेलिको बैक्टर पाइलोरी इन वसी एच पाइलोरी करके भी कहने है आ उदी फोटो जड़ी है तुसी नीचे देख सकते आ उदा सरीर दा हिस्सा आया ते आ उदे जड़े डंडिया तौन दिख रही है यह जड़े बाड़ा वर्गे जड़े फ्लेजला जे ठीक है नो फ्लेजला केंदे कई वार एच पाइलोरी बैक्टीरिया जड़ाया ए ग्रोथ ज्यादा हो जन दी साधे पेट च एस बैक्टीरिया दी उस करके जड़ाया ए म्यूकस दी लाइनिंग नू भी खराब करदन दा या ते ए पेट च सोजिश भी करदन नहीं इस ट्रॉंग बैक्टीरिय ए जड़ा स्ट्रॉंग तजाब च ए वर्दफोल निसागदा पर कई बार कुछ कारणा करके साधा स्टमक एसिड कमजोर हो जन दाया सो उधों एस बैक्टीरिया नू बदन फुलन दा मौका मिल जन दा हैलिकोबैक्टर बारे थोड़ी व 50% तो बद लोग जर च तरतिते या जिना पेट वेच हैलोरी पाया जानदा 10 तो 20 परसनट चांसा भी उना लोकान गेस्टराइटेस हो सकडा या ते एक तो 2 परसन्ट चांसा भी है च पायलोरी करके पेट दा कैंसर भी हो सकडा ठीक है अ आजया अगली स्लाइड ते आजो ह पाईलोरी कितना साथे पेट दी याओ म्यूकस दी लाइनिंग अज़ेडी रेशे दी लाइनिंग अनुग कितना खराब करूगा अगर आप डाइग्राम दी विच पाईलोरी दी याँ फलेजला आया आ जड़े वाडा वर गे याड़े इस्ट्रक्चर आ अगर इना नुट्या आनना देखिए ते मन लाओ के साथे सेल दी आ लेयर या पेट दे अंदर म्यूकस दी ये प्रटेक्टिव लेयर या एदे थल्ले साथे पेट दी टिशू सेल या एच पाईलोरी ने अपने वाडा आरगे डंडेया दे नाल इत्थे जाके अपने फलेज इस साथे जेडी पेट दी लाइनिंग आना एनू नुट्सान पुचा सागदा या ठीक है सो एच पाईलोरी करके जेडा या पेट दे म्यूकस दी लेयर खराब हो सागदी या उत्थों फिर गहां पेट दे एसिड करके जेडा साथा पेट या ओ अंदरों खराब होना शु करके पेट दा एसिडा होर कमजोर हो जन्दा जदो पेट दा एसिड कमजोर होगा ते फिर हलीकोबेक्टर नू बदन फुलन ली एक होर अच्छा मौका मिल जूगा एस तो अलाबा ये प्रोटीएजस ते होर कुछ साइटो टॉक्सिन ए भी प्रड्यूस करदा या जेड़ कि दा पहला हिस्सा आया डेनों अपा डूड़नम कहने ये दे विच मानलो अगर आहां काली रांग दी जेड़े एक्टि पाइलोरी जेड़े बैक्टिरिया नजर आ रहे या एक ही कर दे या ए साधी स्किन सेल दे विच गड़ने शुरू हो जन्दे आ देखो म्यूकस लेय जेड़ी आ सोजिश तुसी देख रहे हैं एस एरियेच आ हिससे जेड़ी लाल रंग दी सोजिश देख रहे हैं ए सोजिश होनी शुरू होगी सरीर ने इना बैक्टिरिया नूँ जदो म्यूकस लेयर नूँ खराब करते देखे या था आ कुछ सरीर ने अपने वल्लों भी आगी इन्फ्लेमेटरि रिसपॉस जेड़ा क्रियेट करना शुरू कर देता हिजरें करके सोजिश होर ज्यादा बद राप ठीक है वही आज नाल साही हाथ दे हो पर कोई मदाली लड़ जन दी, वही इंफ्लामेशन नाल साही है। जों बचे लट कर्के सोजिश होइए, उन्हों पेट दे विच इमाजन करो, और चीज हों पेट विच हो रही है। उन्हों करदा कौन पया है एच पाइलोरी जड़ा हलिकोवेक्टर पाइलोरी है यह बैक्टीरिया करदा पया सो पेट दे कुछ हिससे यह काफी ज़्यादा बड़े ही सेच भी इंफ्लामेशन हो सकती है जिदा तो सिथे देख सकते हैं अगर इंफ्लामेशन नो कंट्रोल नहीं कीता जानदा ते एहे अलसर्दे विच तबदील हो जाएगी यानिके एदा जखम पूरे पूरा बन जेडी गेस्टराइटस दी प्रॉब्लम हा ओ हुंदी या नौन स्टेरोइडल एंटी इंफ्लेमेटरी ड्रग्स यानिके पेंकिलर यानिके दर्द दिया दमाईया को साड़े माल जोडा जे दर्द रहनदा या किसे भी हिससे दर्द रहनदा अगर असी पेंकिलर जादा ख हो सकती है सानु गेस्टराइटस हो सकता ठीक है सो तेन कारण आपन समझ ले पहला कारण हो गया कि अगर साड़ी जड़ा साड़े ही स्रीर दे जड़े सेल ने उसाड़े पेट दी सेल अटक कर दे नंबर दो ते अगर बैक्टीरिया दी ग्रोथ हेलिकोबैक्टर पाइलोरी नाम दे बैक्टीरिया दी ग्रोथ ज़्यादा होगी नंबर तेन अगर असी पेंकिलर ड्रिंक या कोई लोग चाह ज़्यादा पींदे ने अगर ए चीजा जड़े ज़्यादा कर दे या ते उदे नालबी साड़े पेट दे एसिड दे विच जड़ाया ओ पेड़े एसिड पूरे पेट दे विच भी दर्द रहे सकती है मठी मठी दर्द सार देने पेट वेच हुंदी रहें या जो तोसी खान खानने उनों वद जन दी उस्तो बाद वजनकटना शुरू हो जन दा क्योंके खाना साइट रीके ना पाच नी रहा साठी शरीर नू पोशन नी मेल रह या एस्तो बाद इसस तो सांटे पेट चे हर वर खाना खाय ते दर्द हुने है या ते साथा हॉली-हुली खाना खानों जि करना सो सासी אח पोखमर लाग लाग जानी-हा पोख कट जानी इस तो अलावा नोजिया या यानिकर एल्टी दा मन करना जा उल्टी आ जानी बलोटी यानी के पेट दा अफारा हो जाना असी थोड़ा जा खाना खाना है तरो इद्धा मसूस होना भी आसी बड़ा सारा खाना खाले यह इनूं कहते हैं अपा है कई बार दिल दे लच्छना दे नाल भी यहनूं असी कंफ्यूज कर ली दाया ठीक है ते क्योंके खाना सही तरीक है ना पाचनी सिर्या इस करके वजन कम ते अनीमिया यानिके खून दी कमी भी सानूं हो सकती आ लास्ट जड़े दो लच्छन लिखे या यानिके बहुत काले रंग दा स्टूल पास करना या साथी टॉइलेट दे विच अगर बलड ओंदा या काले रंग दी टॉइलेट ओंदी या अगर उल्टी कर दे ओओ दे विच बलड रंद आया ता ओधा वी कारण गेस्ट्राइटिस हो सगदा पर यह अपन अगलिया स्लाइड दे विच अग वाले रंग दा स्टूल पास होना या खून वाली उल्टी सो ए दिखता देडियां या गेस्ट्राइटिस करके या अलसर करके बंदे नूं आसगमियों